आज भारतीय बाजार में तमाम तरह के बिस्किट हैं जिन्हें लोग हल्की फुल्की भूख मिटाने के लिए खाते हैं। भले ही आज स्वादिष्ट कुकीज़ ने मार्केट पर अपनी जगह बना ली है, लेकिन पार्ले जी की बात ही कुछ और है, जिसे हम अपने बचपन से लेकर अब तक खाते आ रहे हैं। गर्मा गर्म चाय के साथ पार्ले जी की बिस्कुट डुबोकर खाने की बात ही कुछ और है। पार्ले जी बिस्किट के रैपर पर हमें एक प्यारी सी बच्ची दिखाई देती है, जिसे लेकर लोगों ने खूब चर्चा की है। इस तस्वीर को लेकर हमेशा तीन महिलाओं के नाम सामने आते रहे हैं। इनमें से पहली है नागपुर की neeru deshpande, गुंजन एंड नारायण मूर्ति की पत्नी सुधा मूर्ति। जहां तक रही neeru deshpande की बात, तो उन्हें इन सुर्खियों के चलते काफ़ी प्रसिद्धि मिली। वर्तमान समय में neeru deshpande लगभग पैंसठ वर्ष की हैं और इस वक्त नागपुर में रह रही हैं। ऐसा कहा जाता है कि जब नीरू की उम्र तीन या चार साल की थी, तब उनके पिता उनकी ऐसी ही फोटो खींची थी। हालांकि उनके पिता प्रोफेशनल फोटोग्राफर नहीं थे, लेकिन उनकी खींची यह तस्वीर काफ़ी अच्छी आई थी। इस बीच एक दिन किसी ऐसे शख्स की नज़र इस तस्वीर पर पड़ी जिसका संबंध पार्ले वालों से था। फिर क्या, यह तस्वीर बिस्किट के पैकेट पर छप गई। मीडिया में जब इस तरह की खबरें फैलती रहीं तो मजबूरन पार्ले के प्रोडक्ट मैनेजर को सामने आना पड़ा। उन्होंने साफ तौर पर कह दिया कि यह पैकेट पर दिखने वाली बच्ची की तस्वीर का वास्ता किसी से नहीं है, यह एक काल्पनिक कृति है। मगनलाल दहिया नामक एक चित्रकार द्वारा साठ के दशक में इस तस्वीर को बनाया गया था। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई होगी और ऐसे ही वीडियोस को देखने के लिए और हिडन इन्फॉर्मेशन को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और वीडियो को शेयर करना ना भूलें दोस्तों। धन्यवाद।